नमस्ते दोस्तों ये वान स्टोडी वाला चैनल पे आप लोगों का स्वागत है आज की कहानी वक्त और गाव के लड़के की कहानी वीडियो को लाइक करके कहानी को आगे सुने दोस्तो आज की ये कहानी सुनने के बात आप हार काम पुरी इमानदारी और महनत से करेंगे ये कहलो के ये कहानी आपको मजबूर कर देगी पुरी इमानदारी और महनत से अपना काम करने के लिए कहानी है गाव के लड़की की, घर की मजबूरी और पैसे की कमी की बज़ा से वो दूर शहेर काम करने के लिए जाता है ताकि वहाँ से कुछ पैसे कमा पाए जिससे उसका और उसका घरक वालों का खर्चा पूरा हो पाए वो लड़का काफी दिन तक काम की तलश करता है और आखिर कार उसे काम मिल जाता है वो लड़का अपना सारा काम पूरे इमांदारी और मेहनस से पूरा दिन करता है ये देखकर उसका मालिक खुश हो जाता है अब छे मैने तक ऐसे ही चलता है छे मैने के बाद वो लड़का अपने मालिक को कहता है कि अब मैं कुछ दिनों के लिए बापिस अपनी घर जाना चाता हूँ और उस लड़के को पूरा उमीद थी कि उसका मालिक उसे घर जाने से नहीं रोकेगा लेकिन उस लड़के की सोच से विपरित उसका मालिक कहता है नहीं तुम्हें दो माहिने तक थोड़ा और काम करना है और फिर उसके बाद अपने घर जा सकते हो लड़के को थोड़ा गुस्सा आता है लेकिन वो अपने गुस्से को शांत करके मालिक से पूछता है बताईए मालिक कौन सा काम है उसका मालिक कहता है हमें एक घर खरिदना है तुम पूरा शहर घूमो और तुम्हें जो सबसे अच्छा लगे वो घर खरिद लो और जैसे ही ये काम खतम हो जाता है तुम बापिस अपने घर कुछ दिनों के लिए जा सकते हो ये सुनकर वो गाव का लड़का खूश हो जाता है और जल्दी जल्दी घर को खरिदने का काम खतम कर देता है वो मालिक के पास जाता है और कहता है मालिक मैंने सबसे अच्छा घर आपके लिए खरिद लिया है मालिक हैरान हो जाता है और कहता है स्रिप दर्श दिनों में तुमने अच्छा सा घर खरीद भी लिया गाउ का लड़का कहता है ये घर कफी बढ़िया था इसलिए मैंने खरीद लिया और वो कहता है कि क्या मैं अब अपने घर कुछ दिनों के लिए बापिस जा सकता हूँ मालिक कहता है नहीं तुम स्रिप दो दिन के लिए अपने घर बापिस जा सकते हो गाव का लड़का कहता है अरे मालिक मुझे गाव जाने में ही एक दिन लगता है तो कैसे भला मैं दो दिन में बापस आ जाओ मुझे मेरे परिबार के साथ वक्त वित विताना है मालिक खुशो कर कहता है कि अब से तुम हमेशा अपने परिवार के साथ एही रहोगे जो घर मैंने तुम्हे खरीदने के लिए कहा था वो घर तुम्हारे और तुम्हारे परिवार के लिए मेरे तरफ से एक तोफा है ये सुनकर वो गाव का लड़का खोशने की वज़ा मायूस हो जाता है और कहता है अगर मालिक अपने मुझे पहले कहा होता कि ये घर आप मेरे लिए खरीद रहे हो तो मैं थोड़ी और जानकरी प्राप्त करके इस से और अच्छा घर खरीदता मालिक ने कहा मैंने तुम्हें दो महीने दिये थे और दस दिन में खरीद कर तुमने तुम्हारा नुकसान किया है इसी तरह जिन्दगी में भी हमारे सती ही होता है कहानी में जो मालिक था वो आसल में वक्त था और हमेशा वक्त जाने के बाद कहता है कि अगर मुझे पता होता तो मैं इससे भी अच्छा कर देता दोस्तो इसलिए आप अभी जिन्दगी में जो कर रहे हो उसे पुरा जुनून और महनत के साथ किजिए ख्या पता आज जो कम कर रहे हो वो आने वाले समय में अपके जिन्दगी बदल दे तो दोस्तो ये था आज के कहानी अशा करती हो कहानी आपको अच्छी लगी होगी अगर कहानी अच्छी लगी है तो प्लीज अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा और हाँ में चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और पास बले वेल वटन जरूर दबाना खुश रहिए हशते रहिए थेंक्यू